मौसम विभाग ताजा अपडेट। देश के क्षेत्रों में तेरह जनवरी को बारिश का अलर्ट। दोस्तों, स्वागत है आपका namaste india news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें मौसम विभाग के ताजा अपडेट की, तो क्या अपडेट है चलिए जान लेते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे कि अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट एवं अलर्ट। चलते हैं अपडेट की ओर। दोस्तों, पश्चिमी विक्षोभ की व्यापकता के कारण तेरह जनवरी को हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भारी वर्षा होने की संभावनाएं हैं। मौसम विभाग आईएमडी यानी कि भारतीय मौसम विभाग ने भविष्यवाणी के अनुसार शनिवार को ईरान और पड़ोस में एक चक्रवाती तूफान उठने वाला है। यही नहीं, बदलते मौसम की वजह से पश्चिमी राजस्थान और उसके आसपास के बारिश होने की संभावना है। पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली में तेरह जनवरी को हल्की से मध्यम छिटपुट बारिश होने की संभावनाएं हैं। साथ ही ओलावृष्टि और बिजली गिरने के साथ साथ पश्चिमी हिमालय क्षेत्र, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में भी बारिश हो सकती है। इस बीच देश भर में ठंड से राहत पाने के बाद मध्य भारत में फिर से सर्द हवाएं चल रही है। इस क्षेत्र में आने वाली उत्तर पश्चिमी हवाओं के साथ राजस्थान और गुजरात में न्यूनतम तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस की गिरावट आई है, जबकि छत्तीसगढ़, विदर्भ और उत्तरी महाराष्ट्र के न्यूनतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस की गिरावट आई है। मौसम विभाग ने अपने अखिल भारतीय मौसम चेतावनी बुलेटिन में कहा है कि एक ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ के सोलह जनवरी दो हज़ार बीस को उत्तर पश्चिम भारत के पश्चिमी हिमालय हिमालय एवं मैदानी इलाकों में सक्रिय होने को संभावनाएं बन रही है। ये हवाएं अगले चौबीस घंटों तक जारी रहेंगी, जिससे तापमान में और गिरावट आएगी, जिससे उत्तर राजस्थान के इला, दो इलाकों में शीतलहर की स्थिति बन सकती है। साथ ही चौबीस घंटों के बाद राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी, लेकिन छत्तीसगढ़ में एक सौ दो डिग्री सेल्सियस तक और गिरावट देखी जा सकती है। जम्मू कश्मीर में फिर बर्फबारी और बारिश के आसार। राज्य में दो दिनों से खिली धूप के बावजूद तापमान सामान्य से नीचे चल रहा है। रविवार देर शाम से उच्च, उच्च पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी और निचले क्षेत्रों में बारिश की संभावना है। इस बीच शुक्रवार को लेह में न्यूनतम तापमान माइनस बीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस, जबकि गुलमर्ग में न्यूनतम तापमान माइनस तेरह दशमलव जीरो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार ठंड के मौसम में उत्तर पश्चिमी हवाएं ठंडी होती है, जबकि पूर्वी और दक्षिण पूर्वी हवाएं इसकी तुलना में गर्म होती है। पिछले अड़तालीस घंटों के दौरान मध्य भारत में न्यूनतम तापमान में गिरावट आठ से दस डिग्री सेल्सियस की है। तापमान में गिरावट पूरे उत्तर पश्चिमी और मध्य भारत में हिमा-, हिमालय की बर्फीली ठंडी हवाओं का नतीजा है। इसी तरह से सर्द हवाओं के चलने से अधिकतम तापमान में गिरावट आएगी और आगे भी भीषण ठंड जारी रहेगी। तो दोस्तों, आने वाले तेरह जनवरी को इन क्षेत्रों में बारिश हो सकती है नए पश्चिमी विक्षोभ के कारण। तो वीडियो को शेयर करें जैसे अपने व्हाट्सएप, फेसबुक पर, ताकि लोग जान सके लेटेस्ट अपडेट को, वो रह सके देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट, अलर्ट, सावधान एवं सतर्क।